Rajasthan prelims special series में हम डिस्कस कर रहे हैं स्प्रिंग बोर्ड एकेडमी के टेस्ट। तो आपने देखा होगा हमने आठ टेस्ट ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। ये आज हमारा टेस्ट नंबर नौ डिस्कस होगा। उसके साथ ही ये फुल लेंथ दूसरा टेस्ट है। इसके पहले हम फुल लेंथ का एक टेस्ट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये टेस्ट नंबर सेकंड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो एक इन्फॉर्मेशन देनी थी आपको। देखिए, प्रतियोगिता दर्पण के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे। प्रतियोगिता दर्पण ने इस बार यानी कि अक्टूबर की मैगजीन में दो टेस्ट निकाले हैं। एक तो राजस्थान स्पेशल के नाम से और दूसरा निकाला बीपीएससी स्पेशल के नाम से। तो अब पहले टेस्ट डिस्कस करेंगे राजस्थान स्पेशल का। तो उस टेस्ट को मुझे देख के लग रहा कि हाँ, वो एक लेवल का टेस्ट है और एक पैटर्न पर आधारित टेस्ट है। तो हो सकता है कि वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड हो जाएँ, क्योंकि बहुत सारे एग्जामिनर उसको मुझे लगता है कि देखते होंगे और वहाँ से कभी कभी सीधे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो इस टेस्ट के बाद में हम वही टेस्ट डिस्कस करेंगे, क्योंकि होगा क्या कि देखिए, हो सकता है कि कोचिंग के टेस्ट से ना पूछे कोई क्वेश्चन वो, लेकिन ये है कि प्रतियोगिता दर्पण एक बड़ा पब्लिकेशन है, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो अब इसके लिए करना क्या होगा आपको आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि देखिए नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेगा, या फिर या तो आप फिर डेली डेली सर्च कीजिए, तो डेली डेली सर्च करके आपको फिर अलग टेंशन होगी, दूसरी बात में फिर प्रॉब्लम भी होती है। तो जैसे ही हम टेस्ट अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। तो आप खुद भी चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी लिंक शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला ही क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असंगत युग्म को छांटिए। तो एक साइड में तो लोक देवता है, दूसरी साइड में मेला तिथि है। तो ये देवता हैं रामदेव जी, तो इनका मेला कब लगता है? भाद्रपद शुक्ल द्वितीय से अगली एकादशी तक लगता है इनका मेला ये। दूसरा पाबू जी, तो चैत्र अमावस्या के टाइम पे ये मेला लगाया जाता है। तीसरा है, तीसरे देवता हैं मल्लीनाथ जी, तो इनका मेला जो है चैत्र कृष्णा एकादशी से पूर्णिमा तक नहीं लगता है। इनका मेला कब लगता है? इनका मेला लगता है ये पशु मेला होली के अगले दिन से शुरू होकर पंद्रह दिन तक, यानी कि चैत्र कृष्णा एकादशी से शुक्ल पक्ष की एकादशी तक लगता है। कहाँ पे ये लगता है? तिलवाड़ा बाड़मेर में ये लगता है। क्या है? पशु मेला है ये। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित राजस्थान के संगीत घरानों से संबंधित तथ्यों में कौन सा असंगत युग्म है उसको पहचानना है। तो पहला है घराना और दूसरे है संस्थापक। तो पहला ही है जयपुर घराने के संस्थापक कौन थे? तो जयपुर के थे भूपत खां या फिर मनरंग कहते थे इनको। दूसरा मेवाती घराने के कौन थे संस्थापक? तो मेवाती घराने के संस्थापक थे घग्गे नजीर खां। तो यहाँ पे मानतोल खां गलत लिखा हुआ है, तो ये गलत आ गया। तीसरा किराना घराने के कौन थे? बंदे अली खां। सोनिया ये सेनिया घराने के कौन थे? ये थे सूरज सेन।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। राजस्थानी हस्तकला के भौगोलिक संकेतक यानी जी I tag से संबंधित तथ्यों पर असत्य कथन को आपको बताना है, कौन सा स्टेटमेंट इसमें रॉन्ग है। तो पहला स्टेटमेंट है कि जी I tag केंद्र सरकार के उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग D P I I T के अंतर्गत चेन्नई स्थित जी आई रजिस्ट्री के द्वारा दिया जाता है। तो इसका हेड ऑफिस कहाँ? चेन्नई में है, इसके द्वारा दिया जाता है। हाल ही में दी गई पांच हैंडीक्राफ्ट सहित कुल इकतीस यो सॉरी इक्कीस हस्तकलाओं को राजस्थान में जी I tag मिल गया है। अभी हाल में कितने मिला? पाँच को मिला है। अब कुल कितना हो गया? इक्कीस हो गए। तो दूसरा स्टेटमेंट भी ठीक है, पहला भी ठीक है। नेक्स्ट है नाथू द्वारा की पिछवाई कला, जोधपुर बंदेज, उदयपुर की कोफ्तगिरी, बीकानेर की उस्ता कला वे बीकानेर काश्तकारी को अगस्त दो हज़ार तेईस में जी I tag मिला है। तो ये आपको पता होना चाहिए, पूछ रहा है इनमें से किसको नहीं मिला है। क्लियर है? तो इसका चारों पांचों का आपको नाम पता होना चाहिए। नेक्स्ट है भौगोलिक संकेतक का पंजीकरण दस वर्ष के लिए मान्य होता है, ये बात भी ठीक है। अभी पूछ रहा है इनमें से कौन सा गलत है, तो इनमें से कोई भी गलत नहीं है, सारी बातें ठीक हैं। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से असंगत युग्म को पहचानना है, कौन सा गलत है ये। पहला है जयपुर शैली, एक तरफ तो चित्र चित्रकला शैली, दूसरी तरफ चित्रकार है। जयपुर शैली से संबंधित है साहिब राम। दूसरे की बात करें बीकानेर शैली से हामिद रुकनुद्दीन थे। अलवर शैली से संबंधित थे सालिग राम और नाथद्वारा शैली से संबंधित ये बदन सिंह नहीं थे। तो बदन सिंह किससे संबंधित थे? बदन सिंह थे किशनगढ़ शैली से। तो चौथा स्टेटमेंट इसमें गलत है। तो किशनगढ़ शैली से और कौन संबंधित था? जैसे नानक राम हो गए, मूलराज हो गए, मोरध्वज हो गए, निहाल चंद्र हो गए, बदन सिंह, सीताराम, सूरध्वज, रामनाथ, सवाई राम और ये लाडनी दास, ये सारे जो थे किशनगढ़ शैली से संबंधित थे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। एक तरफ पुस्तक है और दूसरी तरफ लेखक है। तो गौरी शंकर हीराचंद्र ओझा, इनकी पुस्तक का नाम क्या था? ये थी प्राचीन लिपि माला। दूसरी बात करते हैं कवि कल्लोल, तो कवि कल्लोल तो इनकी थी पुस्तक ये ढोला मारू रदूल्हा। नेक्स्ट बात करें कृपाराम खिड़िया, कृपाराम खिड़िया थे, इनकी पुस्तक थी ये रजिया रा दूहा। बात करते हैं आचार्य मेहरुतंग की, तो आचार्य मेहरुतंग की पुस्तक थी ये, इनकी पुस्तक का नाम था प्रबंध चिंतामणि। वहीं पर देखते हैं मुरारी दास की, तो ये थी जसवंत जसो भूषण। तो इसका आंसर आ गया तीसरा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। एक तरफ संस्था है और दूसरी तरफ स्थान है, कौन सी संस्था कहाँ से संबंधित थी? तो पहला स्टेटमेंट है राजस्थान साहित्य अकादमी, तो ये कहाँ थी? ये थी उदयपुर में। दूसरी बात करते हैं राजस्थान भाषा साहित्य एवं संस्कृत अकादमी, तो संस्कृत अकादमी ये कहाँ पे थी? ये बीकानेर में थी। ब्रज भाषा ये अकादमी कहाँ पे थी? ये अकादमी थी जयपुर में। बात करते हैं संगीत नाटक अकादमी की, तो ये थी आपकी जोधपुर में। तो इसका दूसरा आंसर आ जाता है। चलिए नेक्स्ट है त्योहारों को उनके माह के अनुसार सुमेलित कीजिए। एक तरफ त्यौहार है, दूसरी तरफ माह है। तो पहले देख लेते हैं रामनवमी कब मनाई जाती है। तो रामनवमी मनाई जाती है चैत्र माह में। रामनवमी चैत्र माह मनाई जाती है। वहीं बात करें संकट हरण या तिल चतुर्थी कब मनाई जाती है, तो ये मनाई जाती है माघ माह में। उसके बाद में ये आंवला नवमी कब मनाई जाती है? आंवला नवमी मनाई जाती है कार्तिक में। अक्षय तृतीया कब मनाई जाती है? ये मनाई जाती है वैशाख में। वहीं सातुड़ी तीज कब मनाया जाता है? तो सातुड़ी तीज मनाया जाता है भाद्रपद में। तो इसका आंसर सी आ जाता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल या सभ्यता सही सुमेलित नहीं है? तो पहला, कुराड़ा से क्या मिला? खेती के औजार मिले यहाँ से। गिलुंद से हाथी दांत की चूड़ियाँ मिली हैं। रंग महल से ये कुषाण राजा ये हुईशक व वासुदेव के सिक्के यहाँ से नहीं मिले, ये कहाँ से मिले? भरतपुर से ही मिले थे। तो भरतपुर से मिले थे। तो तीसरा स्टेटमेंट जो वो गलत है। चौथा, ओजियाना से गाय व बैल की मूर्ति मिली थी यहाँ से। तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है। चलिए नेक्स्ट है, विग्रहराज चतुर्थ के संबंध में सत्य कथन पर बता छांटिए कौन सा सत्य कथन है। तो पहला है, इसने गुजरात के चालुक्य राजा कुमारपाल को हराया था। किसने? विग्रहराज ने। तो पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा है, इसने भारवी के किरातार्जुनीयम पर आधारित हरकेली नामक नाटक लिखा था। दूसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। तीसरा, इसने दिल्ली के शिवालिक स्तंभ लेख लिखवाया था। तो तीसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। नेक्स्ट है, इसने बीसलपुर की स्थापना की तथा यहाँ पर तालाब में ये गोकर्णेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण कराया था। तो चारों पॉइंट इसके ठीक हैं, तो इसका मतलब ये आपका आंसर बी आ जाता है। नेक्स्ट है, आहड़ में बारह मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो ये करवाया था बप्पा रावल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंभा के बारे में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए और कौन सा असत्य है ये बताना है आपको। तो पहला स्टेटमेंट है, रणकपुर प्रशस्ति में कुंभा को धर्म व पवित्रता का अवतार तथा कर्ण एवं भोज के समान दानवीर बताया गया है। तो ये पहले बात जो है गलत है। दूसरा, वीर विनोद पुस्तक के अनुसार कुंभा ने मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस का निर्माण कराया था। तो ये बात ठीक है। तीसरा, कुंभा ने संस्कृत भाषा में अतुल्य चतुर्थी ये चातुरी व नंदिनी वृत्ति नाटक लिखे हैं। तो ये बात भी गलत है, क्योंकि इसने संस्कृत में लिखा है और ये लिखा है मराठी में, ये मराठी भाषा में लिखा है, ठीक है, तो इसलिए गलत है ये। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो इसका आंसर आपका क्या आ गया? इसका आंसर सी आ गया। नेक्स्ट है, मारवाड़ के सामंतों की श्रेणियों में से कौन सा संबंधित नहीं है? तो पहला स्टेटमेंट है कि राजवी, दूसरा सरदार, तीसरा मुत्सदी और चौथा ये हजूरती, ये संबंधित नहीं है। मारवाड़ के सामंतों की चार श्रेणियां होती थी, कौन सी? राजवी, सरदार, गिनायत और मुसद्दी।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कौन सा असुमेलित युग्म है? तो ये बताना है पुस्तक और लेखक। तो पहला ही है Rajasthan role in the struggle of eighteen fifty seven, तो ये केसरी सिंह बारहट की नहीं थी। ये ये पुस्तक के लेखक कौन थे? नाथुराम ये खड़गावत थे। नाथुराम इसके लेखक थे। तो पहला स्टेटमेंट ही गलत है। कौन थे? नाथुराम खड़गावत। दूसरी पुस्तक देख लेते हैं, म्यूटनीज इन राजपुताना, जो कैप्टन I T Richard ने लिखी थी। तारीख राजस्थान ये लिखी थी कालीराम कायस्थ ने। वहीं पर लिखी थी Indian war of Indian independence, ये लिखी बी डी सावरकर ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, असत्य कथन को चुनना है, इसमें कौन सा असत्य है? तो पहला है शूद्र मुक्ति बेस्त्री मुक्ति पुस्तकों में मदन पराजय नाटक के लेखक अर्जुन लाल सेठी हैं, तो पहली बात ठीक है। दूसरी, सर्वहितकारिणी सभा द्वारा कबीर पाठशाला में पुत्री पाठशाला की स्थापना की गई, दूसरी बात भी ठीक है। तीसरा, मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन उन्नीस सौ इकतालीस का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था, ये बात गलत है। तो इसका उद्घाटन किया था जे बी कृपलानी ने। किसने किया था? जे बी कृपलानी ने इसका उद्घाटन किया था, तो ये स्टेटमेंट तीसरा गलत है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। भारतीय संविधान सभा के निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इनमें से कौन सा कथन सही है उसके बारे में आपको बताना है। पहला है, इस सभा में राजस्थान के कुल बारह सदस्य थे, पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई थी, तो दूसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। तीसरा है, संविधान सभा में कुल सोलह महिला सदस्य निर्वाचित हुई थी, सोलह नहीं थी पंद्रह थी, तो तीसरा स्टेटमेंट जिसमें आएगा वो गलत हो जाएगा, पहला आपका आंसर है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। संविधान के अनुसार कोई व्यक्ति संसद का सदस्य नहीं बना बन सकता। देखिए किसके अनुसार? संविधान के अनुसार। तो क्यों, कौन सा कथन सही है बताना आपको। तो पहले ही, यदि वह विकृत चित्त का है तथा न्यायालय ने ऐसी घोषणा की है, तो पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा, वह चुनावी अपराध या चुनाव में भ्रष्ट आचरण के तहत दोषी करार दिया गया है, ये बात ठीक है, लेकिन ये ये संविधान के अनुसार नहीं है, ये नाइनटीन फिफ्टी वन के अधिनियम के अनुसार हो सकती है, बट संविधान के अनुसार नहीं, तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया। तीसरा है, उसे दिवालिया घोषित कर दिया गया है, तो ये बात भी ठीक है। और वह निर्धारित समय के चुनाव का खर्चा ब्यौरा देने में असफल रहा हो, ये भी अधिनियम के अनुसार है, संविधान के अनुसार नहीं है। तो जिसमें पहला और तीसरा आ गया वो आपका ठीक है। तो देखिए बी बी और डी किसके अनुसार है? ये जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार है। ए और सी के बारे में संविधान में मेंशन किया हुआ है। नेक्स्ट है, सही युग्म को सुमेलित कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है कि लिली थॉमस बनाम भारत संघ मामला किससे रिलेटेड था? तो ये था चुनाव चुनाव सुधार से संबंधित। वहीं बात करते हैं कृष्णा कुमार सिंह बनाम बिहार राज्य, तो ये किससे रिलेटेड था? ये अध्यादेश के से संबंध से रिलेटेड था। वहीं बात करें जर्नैल सिंह बनाम लक्ष्मी नारायण गुप्ता, तो ये किससे संबंधित था? ये था पदोन्नति में आरक्षण से संबंधित। वहीं बात करें नवाब रजियाबाद, तो ये राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियों से संबंधित था। तो आपका पहला आंसर ये ठीक हो जाता है। चलिए नेक्स्ट है, कौन से अनुच्छेद के तहत निजता का अधिकार एक मौलिक अधिकार है? तो कौन से आर्टिकल के अकॉर्डिंग?
आर्टिकल चौदह, आर्टिकल उन्नीस, आर्टिकल इक्कीस या फिर तीनों। तो ये तीनों के अनुसार मामला है, आर्टिकल चौदह, उन्नीस और इक्कीस। चलिए नेक्स्ट है, कौन से राज्य अपने गठन से पूर्व संघ शासित प्रदेश थे? तो कौन थे अपने जो अभी इस टाइम पर राज्य हैं, पहले यू टी हुआ करते थे। तो एक तो हिमाचल प्रदेश यू टी हुआ करता था, दूसरा आपका त्रिपुरा यू टी हुआ करता था, और तीसरा जो है ये गोवा यू टी हुआ करता था। ठीक है, तो ए बी सी जिसमें आंसर है वही आपका आंसर है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। लोकसभा के सभापति की तालिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन को बताइए। तो पहला स्टेटमेंट है, लोकसभा अपने नियमों के अनुसार सदस्यों से दस को अध्यक्ष तालिका के लिए नामांकित करती है। तो लोकसभा कैसे नामांकित करेगी? लोकसभा अध्यक्ष नामांकित करता है, तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, इनमें से कोई भी अध्यक्ष या उपाध्यक्ष के पद रिक्ति के दौरान सदन का पीठासीन अधिकारी हो सकता है। तो ये पद रिक्ति के दौरान नहीं है, अगर अनुपस्थित होता है ये, अगर अध्यक्ष या उपाध्यक्ष अनुपस्थित होंगे तब वो कर सकता है पीठासीन अधिकारी, अगर ये पद रिक्त है तब नहीं हो सकता, तो पद को जल्दी से जल्दी भरा जाना चाहिए। तो दोनों बातें गलत हैं, कोई भी बात ठीक नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कौन सा कथन भारतीय संविधान की संघीय विशेषता को दर्शाता है? तो कौन सा कथन है? स्वतंत्र न्यायपालिका संघीय व्यवस्था को दर्शाती है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और ये सही पूछ रहा गलत ये देख लेते हैं पहले। तो इसमें जो सही पूछ रहा है कौन सा सही है? तो पहला स्टेटमेंट है, संविधान में इस बात की कल्पना की गई है कि राज्यपाल अपने विवेक के आधार पर कुछ स्थितियों में कार्य करे, जबकि राष्ट्रपति के संदर्भ में ऐसी कल्पना नहीं की गई है। तो पहला स्टेटमेंट ये ठीक है। दूसरा, बयालीसवें संविधान संशोधन के बाद राष्ट्रपति के लिए ये मंत्रिपरिषद की सलाह पर बाध्यता तय कर दी गई है, जबकि राज्यपाल के संबंध में इस तरह का कोई उपबंध नहीं है। तो ये दोनों बातें ठीक हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तो कौन से कथन सही हैं तो ये बताना आपको। तो पहला स्टेटमेंट है कि भारतीय संविधान द्वारा समाजवादी, गांधीवादी और उदार बौद्धिक आदि में विभक्त किया गया है। देखिए भारतीय संविधान में कहीं विभक्त नहीं किया गया, अपनी सहूलियत के हिसाब से रखा गया है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता को उदार बौद्धिक सिद्धांत में सम्मिलित किया गया है। तो ये उदार में नहीं है, समाजवादी में है। ये ये आर्टिकल किसमें? समाजवादी में है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है। तीसरा, मिनर्वा मिल्स बाद उन्नीस सौ अस्सी में उच्चतम न्यायालय ने यह व्यवस्था दी ये दी थी कि भारतीय संविधान मूल अधिकारों और निर्देशक तत्वों के बीच संतुलन के रूप में कार्य करता है। तो केवल तीसरा तीसरा स्टेटमेंट ठीक है, बाकी दो स्टेटमेंट गलत हैं।
नेक्स्ट है, भारतीय निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है, बताना है आपको। तो पहला है, मूलतः यह एक सदस्यीय निकाय के रूप में गठित किया गया था, तो ये बात ठीक है। दूसरा, मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसी रीति से भी उन्हीं आधारों पर हटाया जा सकता है जिस आधार पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, ये बात भी ठीक है। तीसरा, संविधान में निर्वाचन आयोग के सदस्यों की अर्हताएं निर्धारित नहीं की गई हैं, तो ये बात भी ठीक है। चौथा, संविधान में सेवानिवृत्ति के बाद निर्वाचन आयुक्तों को सरकार द्वारा अन्य दूसरी नियुक्तियों पर रोक लगाई गई है, कहीं भी रोक लगाई नहीं गई है। तो चौथा स्टेटमेंट ही गलत है। अब ये ये पहले एक निकाय हुआ करता था, लेकिन नाइनटीन एटी नाइन के बाद से इसे वन प्लस टू कर दिया गया है। नेक्स्ट है, युग्मों को सही सुमेलित कीजिए, यानी कि कौन सा युग्म किससे रिलेटेड है। तो पहला स्टेटमेंट है कि इक्कीसवां संविधान संशोधन ये किससे रिलेटेड है, ये आपका रिलेटेड है, ये रिलेटेड है इंदिरा गांधी के टाइम से। दूसरा इकहत्तरवां संविधान संशोधन की बात करें तो इकहत्तरवां रिलेटेड है आपका, ये पी नरसिम्हा राव से रिलेटेड है। दूसरे की बात करते हैं एट्टी सिक्सवां संविधान संशोधन, तो ये रिलेटेड है आपका अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम से। और नाइन्टी एटवां संविधान संशोधन ये किससे रिलेटेड है, ये रिलेटेड है ये मनमोहन सिंह से। तो आपका इसके हिसाब से आंसर आ जाता है सी। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि कथन और कारण बताने हैं कि राज्य मंत्रिपरिषद विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो पहला स्टेटमेंट हो गया। दूसरा, भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ तिरसठ राज्यों में संसदीय शासन व्यवस्था का उपबंध करता है, तो संसदीय शासन में ही तो होती है उत्तरदायित्व, तो दोनों बातें ठीक है और इसकी व्याख्या भी ये सही करता है। क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं। किस एक की स्थापना पेरिस सिद्धांतों के अनुसार की गई थी? तो किसकी? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना इसके सिद्धांत के अनुसार की गई थी। कब? नाइनटीन नाइंटी थ्री में। नेक्स्ट है, संयुक्त बैठक में कोई भी संविधान संशोधन तभी किया जा सकता है यदि यदि वे संशोधन जिनके बारे में दोनों सदनें अंतिम निर्णय नहीं ले पाई हों, ये बात ठीक है। दूसरा, संविधान संशोधन जो है जो विधेयक विशेष के पारित होने में विलंब के कारण अनिवार्य हो गया हो, तो इसके लिए भी जरूरी हो जाता है। तो दोनों बातें ठीक हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, जगदीश धनखड़ राजस्थान से उपराष्ट्रपति बनने वाले पहले व्यक्ति हैं। तो पहले व्यक्ति नहीं, दूसरे व्यक्ति, पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा है, बीबी गिरी एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो निर्विरोध चुने गए थे। तो ये रेड्डी साहब थे, बीबी गिरी नहीं थे। कौन थे? रेड्डी साहब थे जो चुने गए थे। दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया। तीसरा, नीलम संजीव रेड्डी एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो लोकसभा के अध्यक्ष भी रहे हैं। तो केवल तीसरा स्टेटमेंट ठीक है और यही चुने गए थे, क्या निर्विरोध राष्ट्रपति के रूप में चुने गए थे। देखिए कौन कौन थे राजस्थान से उपराष्ट्रपति? भैरव सिंह शेखावत, जगदीप धनखड़।
चलिए नेक्स्ट है, ये देखिए नीलम संजीव रेड्डी निर्विरोध निर्वाचित एकमात्र राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट, कोपन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बी एस एच डब्ल्यू भाग में सम्मिलित कौन कौन से होंगे। देखिए अगर आपने राजस्थान का मैप देखा होगा तो सबसे लास्ट में क्या है, इधर बी डब्ल्यू है, इधर उसके जस्ट पूरब में आया था, फिर ये इसके पूरब में आया था बी एस। तो बी एस में कौन कौन से जिले होंगे? बी एस एस में ऐसा देखिए कोई इसमें यहाँ पे ये बता दिया गया कि कोई ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें कौन सा होगा, नागौर के क्षेत्र का होगा, और ये अजमेर का क्षेत्र होगा इधर, और ये इधर के जो होगा कुछ जिला ये गंगानगर का भी आ सकता है इसमें, ठीक है। तो इसका उत्तर नहीं दिया इसमें, लेकिन बी एस डब्ल्यू में लूनी बेसिन में बोला है, घग्गर बेसिन बोला है, नागौर में शेखावटी क्षेत्र बोला गया है इसमें। नेक्स्ट है, कौन सा युग्म असुमेलित है? तो पहला है हेमाबास बांध, कहाँ पे? जालोर में, ये जालोर में नहीं पाली में है। कौन सा? हेमाबास बांध। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा जाखम बांध कहाँ पे है? जाखम बांध है आपका ये प्रतापगढ़ में, ये बात ठीक है। अजान बांध कहाँ पे है? तो अजान बांध है आपका ये भरतपुर में, यहाँ पर करौली दिया हुआ। तो पहला और तीसरा स्टेटमेंट गलत है। गांधी सागर बांध कहाँ पे है? ये मंदसौर में है, तो ये ठीक है। तो पहला और तीसरा स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही कथनों का चयन कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है तलवाड़ा झील बांसवाड़ा में स्थित है। तो तलवाड़ा झील कहाँ पे है? ये हनुमानगढ़ में स्थित है, बांसवाड़ा में स्थित नहीं है। कहाँ पे? हनुमानगढ़ में। दूसरा, तलवाड़ा मीठे पानी की झील है, तो दूसरा स्टेटमेंट ये ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नवीनतम सत्रहवीं ये जनगणना के अनुसार बताइए कौन सा कथन सही है। तो पहला स्टेटमेंट है राजस्थान में संरक्षित वनों का प्रतिशत सैंतीस पॉइंट जीरो पाँच है, तो ये गलत है। कितना है? छप्पन पॉइंट तैंतालीस है, यानी कि fifty six point four three percent है ये। पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। वन क्षेत्र में सर्वाधिक कमी जालोर में दर्ज की गई है, तो दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। राजस्थान में कुल अभिलेखित वन बत्तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, तो ये बात ठीक है। तो दूस बी और सी ठीक है, बाकी पहला स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट है, कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। देखिए ये ताल छापर अभ्यारण्य जो है यहाँ कुरंजा पक्षी अधिक संख्या में पाए जाते हैं। क्लियर है, दूसरा स्टेटमेंट ही सत्य है। नेक्स्ट है, अरावली में सर्वाधिक दर्रे किस जिले में मिलते हैं? तो सबसे ज़्यादा दर्रे जो हैं राजसमंद जिले में मिलते हैं। नेक्स्ट है, पर्वतीय मिट्टी निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में पाई जाती है? तो कौन से क्षेत्र यहाँ पर्वतीय मिट्टी पाई जाती है? तो आपने देखा होगा ये नीचे के जो जिले हैं इनमें पर्वतीय, यदि ये हाड़ौती क्षेत्र है ना, आपने देखा होगा हाड़ौती का नाम सुना होगा, हाड़ौती क्षेत्र में ये पर्वतीय मिट्टी मिलती है। कौन कौन से हैं इसमें? उदयपुर भी है और कोटा भी है।
निम्नलिखित में से कितने सही ये जो है सही सुमेलित हैं। एक तो परियोजना हो गया, दूसरा नदी हो गया। तो पहले देख लेते हैं, उरी के आगे इन्होंने चेनाब लिख रखा, उरी कहाँ पे? उरी है झेलम पे। दुलस्ती के आगे इन्होंने लिख रखा झेलम, दुलस्ती कहाँ पे? यह चेनाब नदी पे, इसका उल्टा कर दिया है। बाकी राहु घाट चंबल पे है और चमेरा ये रावी पे है। तो दो बातें सही हैं और दो गलत हैं इसमें। उरी परियोजना कहाँ पे? यह झेलम नदी पर, दुलस्ती चेनाब नदी पर। नेक्स्ट है, एक तरफ खनिज है, दूसरी तरफ खनन क्षेत्र है, बताने हैं आपको। तो आपने सुना होगा ये लोहे के लिए कौन सा फेमस है? लोहे के लिए लोहारपुर फेमस है, जो आपका कहाँ पे है? बूंदी में है। ये क्या लोहारपुर बूंदी में है। वहीं बात करें ये लीलवानी, आपने सब सुना होगा, ये मैग्नीज के लिए प्रसिद्ध है लीलवानी। वहीं पर बात करते हैं हम पाइराइट की, तो पाइराइट है सलादीपुर में। सलादीपुर कहाँ? सीकर में है ये, ये सीकर जिले में है ये। लीलवानी कहाँ पर है? ये लीलवानी बांसवाड़ा में है, तो इसको नोट कर लो आप। और टंगस्टन के लिए, टंगस्टन के लिए क्या है आपका? ये है नाना कराब। अभी कहाँ कहाँ पे देख लेते हैं। लोहारपुरा है बूंदी में, लीलाबानी बांसवाड़ा में, सलादीपुर ये है सीकर में और नाना करीब है पाली में। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित किस फसल की विशेषता है? पहला स्टेटमेंट है, इसकी पैदावार के लिए तापमान इक्कीस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। फसल के लिए उपयुक्त लाल चिकनी मिट्टी होनी चाहिए। फसल के उत्पादन में भीलवाड़ा जिला प्रथम स्थान पर है। तो किसकी बात चल रही है यहाँ पे? मक्का की बात चल रही है। तो पहले पे भीलवाड़ा है, दूसरे पे चित्तौड़गढ़, तीसरे पे उदयपुर। नेक्स्ट है, कितने जिले कितने सॉरी जल संरक्षण की परंपरागत विधि में सम्मिलित हैं? तो पहली बात करते हैं हम खडीन। तो देखिए ये भी परंपरागत विधि है। दूसरा ये झालरा, ये परंपरागत है। जोहड़ परंपरागत है, झील परंपरागत है। तो यानी कि इसमें परंपरागत क्या नहीं है? बूंद बूंद सिंचाई या आधुनिक है, ये परंपरागत नहीं है, ठीक है। तो इसमें से चार जो है सही सुमेलित हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अनन्नास सिंचाई अन्नास सिंचाई परियोजना का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो ये बांसवाड़ा से है। नेक्स्ट है, राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी नाइनटीन सेवेंटी फोर में। जबकि बात की जाए नाइनटीन फिफ्टी सेवन में किसकी स्थापना की थी? कृषि भंडारण निगम की। सेवेंटी में राजस्थान हाउसिंग बोर्ड निगम की। सेवेंटी फाइव में राज्य भूमि सुधार मॉडल की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, दो हज़ार ग्यारह की गणना जनगणना राजस्थान के निम्नलिखित में से अनुसार कथन पर विचार कीजिए। तो सही कथन पर आपको चयन करना है। तो पहला, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या कोटा में रहती है, जबकि गलत है। सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या जो रहती है वो रहती है आपकी जयपुर में। जयपुर में सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या रहती है। हाँ, कोटा जरूर परसेंटेज में ज़्यादा है, लेकिन टोटल में जनसंख्या में देखा जाए तो जयपुर पहले नंबर पर है। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा, न्यूनतम लिंगानुपात धौलपुर जिले में है, दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। तीसरा, राज्य में सर्वाधिक शहरी लिंगानुपात टोंक जिले में है, तीसरा भी ठीक है। तो इसका आंसर पहला, दूसरा और तीसरा आ जाता है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय बजट के राजस्व व्यय में शामिल नहीं है? तो क्या शामिल नहीं है? अनुदान तो शामिल होता है, तो ए जिसमें आएगा वो गलत होगा, तो आपके बी आंसर आ जाता है। ये जलमार्गों का निर्माण ये इसमें शामिल नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट है, विभिन्न ऋण प्रतिभूतियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है, अब इसमें आपको गलत बताना है, गलत कौन सा है। तो पहला है टी बिल दीर्घकालिक ये सरकारी बॉन्ड है जिन्हें गिल्ट और गिल्ट एज बॉन्ड भी कहा जाता है। तो ये क्या होती है? दीर्घकालिक नहीं होती, ये अल्पकालिक होते हैं, यानी कि शॉर्ट टर्म के लिए जारी किए जाते हैं। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, राज्य सरकारें दीर्घकालिक ऋण प्रतिभूतियां जारी नहीं कर सकती हैं, तो इन्हें प्रतिभूतियों को तो राज्य सरकार ये जारी कर सकती है, ठीक है। तो दूसरे दोनों बातें गलत हैं। चलिए नेक्स्ट है, महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र दो हज़ार तेईस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है कि एम एस एस सी के तहत की गई जमा राशि पर सात पॉइंट पाँच प्रति वर्ष की दर से ब्याज मिलेगा जो त्रैमासिक रूप में जोड़ा जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा, दो साल की अवधि के लिए न्यूनतम एक हज़ार रुपये और सौ के गुणांक में दो लाख तक की राशि जमा की जा सकती है। तो दोनों स्टेटमेंट ये ठीक हैं। नेक्स्ट है, वित्तीय समावेशन सूचकांक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें ठीक है? तो पहला स्टेटमेंट है कि नीति आयोग द्वारा आधार वर्ष दो हज़ार सोलह के साथ जारी किया गया है ये। तो ये किसके द्वारा जारी किया? ये नीति आयोग ने आर बी आई के द्वारा जारी किया गया। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा है, पहला स्टेटमेंट जैसे गलत आ गया तो तीन तो गलत हो गया, अपना आप बी आंसर आ जाता है। इसके कारक तीन है, पहुंच, उपयोग और गुणवत्ता। दूसरा, जीरो का मतलब है कि कोई वित्तीय समावेशन नहीं है। तो इसे किसके द्वारा? आर बी आई द्वारा दो हज़ार इक्कीस से प्रतिवर्ष जुलाई में जारी किया जाता है। इसका कोई आधार वर्ष नहीं है। नेक्स्ट है, मुद्रास्फीति के प्रभाव के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा गलत है ये आपको बताना है। तो पहला है कि उधारकर्ताओं को नुकसान होता है जबकि ऋणदाताओं को लाभ होता है। ये बात गलत है, ऋणदाताओं को नुकसान होता है और उधारकर्ताओं को इसमें ये इन्फ्लेशन में फ़ायदा होता है। तो पहला स्टेटमेंट ठीक है, मतलब सॉरी गलत है ये पहला स्टेटमेंट, तो इसमें गलत ही पूछ रहा है। नेक्स्ट है, बड़े पैमाने पर इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण के लिए उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना पी एल आई के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है, इसे केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और I T मंत्रालय के तहत एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना के रूप में जारी किया गया है। योजना के तहत सहायता आधार वर्ष दो हज़ार उन्नीस के बाद पाँच वर्ष की अवधि के लिए प्रदान की जाएगी, ये बात भी ठीक है। योजना को एक नोडल एजेंसी के माध्यम से कार्यान्वित किया जाएगा जो एक परियोजना संबंधी एजेंसी के रूप में कार्य करेगी। तो ये तीनों बातें ठीक हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वैश्विक प्रसन्नता सूचकांक का सूचक नहीं है? तो देखिए इसमें कौन कौन सूचक है? आय सूचक है इसका, स्वास्थ्य और स्वतंत्रता, इसमें शिक्षा कोई सूचक नहीं है।
नेक्स्ट है, जन विश्वास प्रावधानों का संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन गलत है ये बताना है। तो विधेयक का उद्देश्य रहन सहन और व्यापार करने में सुगमता को बढ़ावा देना है, तो ये बात गलत है। दूसरा, उन्नीस मंत्रालय द्वारा जारी प्रशासित बयालीस केंद्रीय अधिनियमों में कुल एक सौ तिरासी प्रावधानों को अपराध मुक्त करने का प्रस्ताव किया जा रहा है, तो ये बात भी गलत है। दोनों बातें इसमें गलत हैं। किस संगठन ने खाद्य संकट पर वैश्विक रिपोर्ट जारी की है? तो किसने जारी की है? एक तो आपका खाद्य सुरक्षा सूचना ये नेटवर्क और दूसरा खाद्य संकट के खिलाफ वैश्विक नेटवर्क, तो इन्होंने दोनों ने मिलकर जारी की है। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन यानी कि ऑयल पाम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन इसमें से सही है बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है, यह केंद्रीय क्षेत्र की योजना है जिसका उद्देश्य पाम तेल के आयात को कम करना, तो केंद्र क्षेत्र की नहीं, केंद्र प्रायोजित योजना है, तो पहला स्टेटमेंट गलत है। फसल कटाई से पहले, कटाई के बाद और कुशल जल प्रबंधन के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी, ये तो बात ठीक है। तीसरा, इस योजना का कार्यकाल दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक है, तो दूसरा और तीसरा ठीक है। क्लियर है, तो इसका आंसर भी आ जाता है। राजस्थान के संदर्भ में कौन सा युग्म असुमेलित है ये आपको बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है, साक्षरता दर कितनी यहाँ पर सिक्सटी सिक्स पॉइंट वन है। कार्य सहभागिता दर कितनी है forty three point six six है। लिंग अनुपात अभी है नौ सौ अट्ठाईस। मातृ मृत्यु दर यहाँ पर नाइन्टी सेवन नहीं है, यहाँ पर कितनी है एक सौ तेरह मातृ मृत्यु दर है, भारत में नाइन्टी सेवन। क्लियर है, तो चौथा स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट चलते हैं, कथनों पर विचार कीजिए, तो कौन सा कथन सही है इसके बारे में आपको बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है कि कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र स्तर यानी कि दो हज़ार ग्यारह बारह मूल्यों पर वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में कृषि दो हज़ार इक्कीस बाईस की तुलना में फाइव पॉइंट टू टू की वृद्धि हुई है, तो पहले बात ठीक है। दूसरा, कृषि गणना दो हज़ार पंद्रह सोलह के अनुसार राजस्थान में भूमि जोतों का औसत आकार two point seven three hectare है, दूसरा भी ठीक है। तीसरा है, कृषि पैदावार योगदान में बाईस तेईस में सर्वाधिक योग योगफल फसल क्षेत्र का रहा है, तो ये बात गलत है। चौथा है, वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में खाद्यान्न का कुल उत्पादन दो सौ तिरपन पॉइंट निन्यानवे लाख मीट्रिक टन की संभावना है, जो नौ पॉइंट सेवन वन प्रतिशत वृद्धि को दर्शाता है। ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लो, ये पूछा जाना है। क्लियर है, कितना उत्पादन दो सौ तिरपन पॉइंट निन्यानवे लाख ये मीट्रिक टन, जो कि नौ पॉइंट सात एक परसेंट ज़्यादा है। तो पहला, दूसरा और डी सही है, बाकी सी गलत है। सी क्यों गलत है? क्योंकि कृषि क्षेत्र में योगदान पशुधन का इतना है, फसल का कितना छियालीस है। क्लियर है, तो फसल से ज़्यादा पशुधन का है। नेक्स्ट है, कौन सा कथन महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी स्कीम के बारे में असत्य है? तो पहला स्टेटमेंट है कि यह जो दो फरवरी दो हज़ार छह से लागू हुआ था। दूसरा है, मनरेगा में ग्राम सभा कार्यों की छियानवे वार्षिक कार्य योजना तैयार किए जाने मुख्य अधिकृत है। तीसरा मुख्य उद्देश्य ग्रामीण परिवार के कम से कम एक सदस्य को वर्ष में सौ दिन कार्य सुनिश्चित करना है।
और चौथा, इस स्कीम से लाभान्वित होने वाले कम से कम पचास परसेंट महिलाएं होनी चाहिए। तो महिलाओं की कितनी था, तैंतीस परसेंट। तो ये स्टेटमेंट गलत है, बट यहाँ पे पता नहीं ये क्यों इसका डैश बना दिया गया है। चलिए नेक्स्ट है, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक के बारे में कौन सा कथन असत्य है आपको बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है कि औद्योगिक उत्पादन सूचकांक एक निश्चित अवधि के दौरान चयनित आधार वर्ष पर औद्योगिक उत्पादकों की उत्पादन मात्रा में अल्पकालिक परिवर्तनों को मापता है, ये बात ठीक है। सांख्यिकी और कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा इसका मासिक आधार पर संकलन किया जाता है, दूसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक श्रृंखला आधार वर्ष ग्यारह बारह तीन बृहत समूह तथा विनिर्माण, खनन एवं विद्युत पर आधारित है। चौथा है, इसमें आठ कोर उद्योगों में कच्चा माल का भरण सबसे ज़्यादा है, तो ये स्टेटमेंट जो है गलत है। नेक्स्ट है, राजस्थान में तीस नवंबर दो हज़ार बाईस तक ऊर्जा की अधिष्ठापित क्षमता क्या है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगता है मुझे, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो तेईस हज़ार चार सौ सतासी मेगावाट, क्योंकि पिछले एक दो एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, एक ही बना दिएगा, अट्ठावन में भी क्वेश्चन लिख दिया ना, उसमें भी वही लिख दिया, वाह मेरे शेर। नवंबर दो हज़ार बाईस तक राजस्थान की अधिष्ठापित ऊर्जा क्षमता कितनी है? तो भाई साहब ये तो यही है तेईस हज़ार चार सौ सतासी, पता नहीं कौन बनाता है भाई पेपर। एल ई डी लाइट परियोजना के अंतर्गत नवंबर दो हज़ार बाईस तक राजस्थान में कुल एल ई डी लाइट लगाई गई हैं, कितनी लगाई गई हैं? ग्यारह पॉइंट चौरासी लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी सुरक्षा दुर्घटना बीमा योजना संबंधित है, किससे संबंधित है? तो कस्तूरबा स्कूल शामिल है इसमें, मेवात बालिका विद्यालय और सरकारी स्कूल सरकारी स्कूलों के कक्षा आठ तक के विद्यार्थी भी शामिल हैं। इसमें राज्य स्तरीय निजी विद्यालय शामिल नहीं है, तो पहला दूसरा तीसरा आंसर आ जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार द्वारा हाल ही में बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में घोषित महात्मा गांधी न्यूनतम आय गारंटी योजना से संबंधित कौन सा नहीं है? तो पहला, इस योजना में राजस्थान के सभी परिवारों को दिवस का रोजगार एक सौ पच्चीस दिवस का, इसको नोट कर लो आप, एक सौ पच्चीस दिवस यानी कि पच्चीस ज़्यादा है भारत के एवरेज से, रो, ये रोजगार प्रतिवर्ष प्रदान किया जाएगा। पहला स्टेटमेंट ठीक है। इसके अंतर्गत वृद्धजन, विशेष योग्यजन, विधवा एवं एकल महिला को प्रतिमाह एक हज़ार रुपये की पेंशन की गारंटी तथा इसमें पंद्रह परसेंट की स्वस्थ सालाना वृद्धि का प्रावधान किया गया। दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। तीसरा है, इसके लिए राजस्थान न्यूनतम आय गारंटी विधेयक दो हज़ार तेईस लाया गया है, ये बात भी ठीक है। चौथा है, इसके योजनागत कथोड़ी व सहरिया व खेरवा जनजाति को प्रतिवर्ष सौ दिन का अतिरिक्त रोजगार प्रदान किया जाएगा, तो ये ही स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट है, राजस्थान कृषि प्रतिस्पर्धात्मक परियोजना किसके द्वारा समर्थित है? तो यह है ए डी बी के द्वारा समर्थित। नेक्स्ट है, सूचना के अधिकार के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए आयोग की पीठ कहाँ स्थापित की जाएगी? तो इसकी पीठ जो जोधपुर में लगेगी ये। अब ये कुछ मैथ रीजनिंग के क्वेश्चन, उसको देख लीजिए, आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो सिक्सटी फाइव का आंसर है आपका one five nine six, sixty six का आंसर है बारह, सिक्सटी सेवन का आपका आंसर है बारह सौ, सिक्सटी एट का आपका आंसर है इकतीस सौ अस्सी, सिक्सटी नाइन का आंसर आपका फिफ्टी, सेवेंटी का आंसर आपका थ्री सिक्सटी फोर और सेवेंटी वन का आंसर है आपका एक सौ तीन by one zero eight, seventy two का आंसर है आपका सेवेंटी टू का आंसर है आपका ये फिफ्टी फोर, सेवेंटी थ्री का आंसर है आपका से ये पहला, सेवेंटी फोर का आंसर है आपका सेवेंटी फोर का ये चौथा आंसर है, सेवेंटी फाइव का आंसर है आपका दूसरा, सेवेंटी सिक्स का आंसर है आपका, सोल्व कर लो इसको, ऐसा नहीं कि मैं आंसर बता रहा हूँ तो आंसर टिक करते जाओ, क्योंकि मैं ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं कुछ बता दूँ तो कुछ कुछ और समझ में आ जाए आपको। हमारी टीम थोड़ा भी उसका तबीयत ख़राब है भाई की, तो जिस वजह से वो कर नहीं कर, कर, करा नहीं पा रहे इसको, तो फिर भी आप कोशिश करिए इसको करने की। सेवेंटी सेवन का आंसर है आपका ये सी, सेवेंटी एट का आंसर है सी, सेवेंटी नाइन का आंसर है सेवेंटी नाइन का आंसर है आपका ये तीसरा लिखेंगे यहाँ को, और एट्टी का आंसर है आपका दूसरा, एट्टी वन का आंसर है एट्टी वन का आंसर है ये दक्षिण पश्चिमी, एट्टी टू का आंसर है आपका दूसरा, एट्टी थ्री का देख लेते हैं। देखिए वक्तव्य क्या कहता है, धूम्रपान मानव की उन कमियों में से एक कमी है जो धूम्रपान करने वालों की इच्छा की कड़ी परीक्षा लेता है। निष्कर्ष क्या कहते हैं कि निष्कर्ष कहते हैं कि धूम्रपान करने वाले चाहते हुए भी धूम्रपान छोड़ना बहुत कठिन है, तो ये बात सही हो सकती है। दूसरा, मानव जाति में अन्य कमियां भी होती हैं, तो दोनों बातें ठीक हैं, दोनों अनुसरण करते हैं। चलिए नेक्स्ट कथन है कि डिग्री परीक्षा के अंतिम वर्ष के दौरान बहुत से छात्रों को अनुचित साधनों का प्रयोग करते हुए पकड़ा गया है। कार्रवाई क्या होती है? कार्रवाई है कि इन सभी छात्रों का प्राधिकरण द्वारा ली जाने वाली किसी भी परीक्षा में बैठने के लिए स्थायी रूप से प्रतिबंधित किया जाना चाहिए। तो ये बात तो गलत है। तो प्राधिकरण द्वारा इन छात्रों के अभिभावकों को यह सूचित करने के लिए बुलाया जाना चाहिए कि भविष्य में इस तरह का कोई व्यवहार नहीं करें। तो ये बात थोड़ी सी सही लग रही है भाई, किसी का भविष्य थोड़ी ख़राब कर सकते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान वित्त आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला एक कथन है कि पहला स्टेटमेंट है, इसके अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, पहली बात ठीक है। दूसरा, राजस्थान में अब तक कुल छः वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है, ये बात भी ठीक है। यह पंचायती राज संस्थाओं हेतु अनुदान की सिफारिश करता है, तो दोनों ये तीनों बातें ठीक हैं। अगर आपसे पूछा कि अभी छठे वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है राजस्थान में, तो यह है प्रद्युमन सिंह। कौन है? प्रद्युमन सिंह। एक अध्यक्ष होता है और चार सदस्य होते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट चलते हैं, राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल थे, जो कालांतर में राजस्थान के उप मुख्यमंत्री बने हैं। तो कौन सा कथन सही है बताना है। तो पहला स्टेटमेंट ठीक है। कौन थे पहले मुख्यमंत्री? ये थे टीकाराम पालीवाल। उन्नीस सौ चौवन में सत्तारूढ़ विधायक दल के नेता के लिए हुए मुकाबले में मोहनलाल सुखड़िया ने हीरालाल शास्त्री को हरा दिया था। तो ये स्टेटमेंट जो गलत है, पहला स्टेटमेंट ठीक है।
चलिए नेक्स्ट है, विधान परिषद के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अब ये बताना कि कौन सा जो इसके बारे में सही है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर के एक के अनुसार सदस्यों की संख्या विधानसभा की सदस्य संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, पहला स्टेटमेंट ठीक है। इसमें निर्वाचित सदस्य कुल सदस्य संख्या के पाँच बटा छः भाग होते हैं, दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। इसका निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर होता है, तो तीसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। तो पहला, दूसरा, तीसरा तीनों स्टेटमेंट ये ठीक है। अब न्यूनतम संख्या देखिए कितनी होगी, चालीस परसेंट चालीस होगी और अधिकतम एक तिहाई से ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है। एक तिहाई किसकी, विधानसभा की। चलिए नेक्स्ट है, राजस्थान उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया के सबसे युवा चेयरमैन रहे, वर्तमान में किस आयोग के अध्यक्ष हैं? तो वर्तमान में किसके आयोग के अध्यक्ष हैं? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। इनका नाम क्या था? अरुण कुमार मिश्रा इनका नाम था। चलिए नेक्स्ट है, राजस्थान में कानून एवं शांति व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए पुलिस विभाग में कमिश्नरेट ये कमिश्नरेट प्रणाली कब शुरू की गई है? ये की गई वर्ष दो हज़ार ग्यारह में। चलिए नेक्स्ट है, पंचायती राज से संबंधित राजस्थान सरकार द्वारा गठित निम्नलिखित समितियों पर विचार कीजिए, उनका कालानुक्रम बताइए। तो सबसे पहले इनमें से कौन सी समिति आई थी? सादिक अली समिति सबसे पहले आई थी नाइनटीन सिक्सटी फोर में। उसके बाद में गिरिधर लाल की कमेटी आई थी, ये नाइनटीन सेवेंटी थ्री में आई थी। तो बी सी जिसमें आएगा पहला बी सी ए डी, ये आपका आंसर आ गया। उसके बाद में हरलाल सिंह ये कमेटी आई थी, उसके बाद में बी एस समिति आई थी ये। तो हरलाल आई थी नाइन्टी में और कटारिया दो हज़ार नौ में और बी एस भी आई दो हज़ार दस में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नगरपालिका में सीटों के आरक्षण का प्रावधान है? तो नगरपालिका की बात करा दो सौ तैंतालीस का नए, अगर बात करता पंचायतों में दो सौ तैंतालीस का डी होता हो। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के संबंध में गलत कथन का चयन करना कौन सा गलत है? इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में नहीं हुई थी, ये गलत है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो स्थापना कब हुई थी? मार्च दो हज़ार में स्थापना हुई थी, मुख्यालय यह है जयपुर में। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य सूचना आयोग के प्रथम अध्यक्ष एम डी कोरानी को राज्यपाल ने पद की शपथ दिलाई थी, कब? अट्ठारह अप्रैल दो हज़ार छह को। निम्नलिखित में से किस गैर राजनीतिक संगठन ने भारत में नागरिक अधिकार पत्र को लागू करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो किसने? ये कॉमन कॉज द्वारा। नेक्स्ट है, विशेषताएं किस भौतिक प्रदेश की हैं? तो पहली बात कर रहा है यह दामोदर स्वर्णरेखा नदियों का उद्गम स्थल है, पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा यह है अभ्रक, बॉक्साइड, तांबा, मतलब ये किसकी बात कर रहा है ये देख बताना हमें, इनमें से किसकी बात कर रहा है, पहला स्टेटमेंट ठीक नहीं है। तो ये चूना पत्थर, लोहा अयस्क, ये कोयले का प्रचुर मात्रा में मिलता है यहाँ पे। जैसे ही बात कर रहा है झारखंड राज्य का अधिकतर हिस्सा इसमें सम्मिलित है, तो आपको समझ जाना चाहिए छोटा नागपुर पठार की बात कर रहा है।
चलिए नेक्स्ट है, अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र I T C R के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है कि जुलाई में यह दक्षिण की ओर स्थानांतरित हो जाता है, तो यही बात गलत है, जुलाई में उत्तर की ओर स्थानांतरित हो जाता है, तो पहला कथन गलत है। दूसरा है, यह भूमध्य रेखा पर स्थित एक निम्न दाब का क्षेत्र है जो व्यापारिक हवाएं अभिसरित करता है, तो दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। एक तरफ घास के मैदान है, दूसरी तरफ देश है। तो आपने देखा होगा कि पंपास कहाँ पे है, ये अर्जेंटीना में है। बेल्ट कहाँ पे है, दक्षिण अफ्रीका। डाउन्स कहाँ पे है, डाउन्स है आपका ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद में लानोज है वेनेजुएला। तो आपका पहला आंसर आ जाता है। एक तरफ प्रादेशिक क्षेत्र है, दूसरी तरफ उद्योग है। तो पहला ही है कि लॉरेन ये प्रदेश जो है ये कहाँ का है, फ्रांस का है, लोह इस्पात के उद्योग के लिए फेमस है, पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा कैलिफोर्निया यू एस ए कागज़ के लिए, तो कागज़ के लिए नहीं, ये ये I T sector के लिए फेमस है, दूसरा गलत है। दूसरा जिसमें आएगा वो गलत हो जाएगा, तो अभी हमारे पास में यह ऑप्शन बच जाता है। ओसाका जापान सूती वस्त्र के लिए फेमस है और यॉर्कशायर ब्रिटेन ये ऊनी वस्त्र के लिए फेमस है। ए सी डी आंसर आ गया। निम्नलिखित में से कौन सा एक आठ प्रमुख उद्योगों में सम्मिलित नहीं है, तो कौन सा नहीं है आपका, ये रांची राईबासा औद्योगिक क्षेत्र ही सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है कि अपलेशियन विश्व का सबसे बड़ा ब्लॉक पर्वत श्रृंखला है, तो अपलेशियन नहीं है, सेयर नवादा है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। तो पहला स्टेटमेंट जिसमें वो गलत हो जाएगा। एंडीज पर्वत सात उत्तरी अमेरिकी देशों में फैला हुआ है, तो आप जानते हैं कि एंडीज कहाँ पर, दक्षिण में, उत्तरी में नहीं। दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो गया, तो दूसरा स्टेटमेंट जिसमें आ गया वो गलत हो गया। तीसरा, किलिमंजारो के सबसे किलिमंजारो एक ज्वालामुखी पर्वत है जो पिघलते ग्लेशियर, जहाँ पिघलते ग्लेशियर पाए जाते हैं, तो तीसरा स्टेटमेंट ये ठीक है। चौथा, माउंट दामाबंद तुर्की में स्थित पश्चिमी एशिया का सबसे ऊंची चोटी है, तो यही गलत है। चौथा स्टेटमेंट भी गलत है। तो ये तुर्की में नहीं है, कहाँ पे, ईरान में है ये ये जो है माउंट दामाबंद ये ईरान में है ये, तो ये भी गलत हो गया, तो इसका आंसर सी आ गया। तो सिएरा नवादा पश्चिमी ये अमेरिका में स्थित दुनिया का सबसे बड़ा ब्लॉक पर्वत है ये। चलिए नेक्स्ट है, एक तरफ तो मरुस्थल है, दूसरी तरफ स्थिति है, तो कौन सा सही है आपको ये बताना है। कालाहारी, पहला स्टेटमेंट है कालाहारी, तो कालाहारी कहाँ पर है, तो दक्षिणी अफ्रीका का है, तो ये पहला स्टेटमेंट ये बोत्सवाना बता रहा है, इसमें जो है ये गलत है, सही को बताना है इसमें। दूसरा आटाकामा, आटाकामा के आगे चिली, ये भी गलत है। तीसरा तकला मकान, ये सऊदी अरब, तो इसे करेक्ट, पहली बात तो इसे आप करेक्ट कर लो। यहाँ पे पूछ रहा है ये कालाहारी, ये बोत्सवाना में है, ये अटाकामा का है चिली में है ये।
अटाकामा आपने देखा होगा जो दक्षिण अमेरिका है, चिली में स्थित है। बोत्सवाना ये कालाहारी दक्षिण अमेरिका में है, दक्षिण अफ्रीका में है ये। क्लियर है। तो यहाँ पे ये होना चाहिए था कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। जैसे इसको कह दोगे सही सुमेलित नहीं है तभी आंसर सही बनेगा। मतलब इस टेस्ट में भी यार बड़ी गलती हो रही है, पता नहीं कौन लोग बनाते हैं इन टेस्टों को भी। अगर कमीशन ऐसी गलती करता तो मान सकते हैं भाई, यहाँ तो सुधार करने का चांस रहता है, सुधार कर सकते हैं आप। चलो दो चार गलतियों पर नहीं जाना चाहिए आपको, मतलब और क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो रही है तो ये बड़ी बात है। क्लियर है, हम इसकी आलोचना नहीं कर रहे, लेकिन यह कि थोड़ा सुधार किया जा सकता है इसमें। तो तकला मकान कहाँ पर है? ये सऊदी अरब में है, ये गलत है। तो तकला मकान कहाँ पर है? ये चाइना में है ये। तो ये इसका आंसर सी इसलिए आएगा क्योंकि यही गलत है। ठीक है, तो सही कोड का नहीं, गलत मतलब कौन सा गलत है ये यहाँ पर लिखना चाहिए था। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित का मिलान करें। तो नेम नोम ने कहाँ पे? कंबोडिया में है। तो कौन सी नदी के किनारे? ये मेकांग के किनारे है। तो पहले का तीसरा आ गया, तो पहले जगह तीसरा आपका दो जगह है इसमें, तीसरे में और चौथे में। वहीं हनोई की बात करें तो लाल नदी के किनारे, हनोई लाल नदी के किनारे, दूसरे का चौथा। वहीं पर बात करते हैं अब ये युआंग, ये यंगून, तो ये इरावती की नदी के किनारे। और वहीं पर बात करें इसकी आ, मतलब वुहान की, तो ये यांगशी नदी के किनारे। तो आपका सी आंसर आ गया। यहाँ पे लिखना चाहिए था कम से कम ए बी सी डी, यहाँ से वही गायब कर दिया। चलो और देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है देखना आपको ये। तो पहला है अर्जेंटीना, चिली व पेरू लिथियम त्रिकोण बनाते हैं। तो जो लिथियम त्रिकोण के लिए कौन है? अर्जेंटीना है, और ये चिली है और बोलिविया है। ठीक है, तो इसमें जो है पेरू नहीं है, तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, रूस के लेनिनग्राद क्षेत्र में व्लादिवोस्तोक एक महत्वपूर्ण जहाज निर्माण स्थल है, तो दूसरा स्टेटमेंट ये ठीक है। बेमेल जोड़े को पहचानना है, कौन सा बेमेल है। तो पहला, नील नदी पर कौन सा आसमान बांध है? सेंट लॉरेंस पर नियाग्रा, जाम्बेजी नदी पर विक्टोरिया, मिसिसिपी नदी पर होवर बांध नहीं है, होवर किस पर है? कोलोराडो नदी पर है। चौथा स्टेटमेंट गलत है। बैठे हुए पंचमुखी बालाजी की विश्व की सबसे बड़ी प्रतिमा कहाँ बनाई जा रही है? तो ये उदयपुर में बनाई जा रही है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। कहाँ पर? गुरुधाम प्रेमनगर आश्रम उदयपुर में विश्व की सबसे बड़ी बैठे हुए पंचमुखी बालाजी की मूर्ति बनाई जा रही है। कहाँ पर? उदयपुर में। किस स्थान पर राजस्थान की पहली सी एन जी आधारित ये टॉय ट्रेन चलाई जा रही है? तो ये उदयपुर में चलाई जा रही है। नेक्स्ट है, राजस्थान का पहला इंटीग्रेटेड रिसोर्सेज रिकवरी पार्क कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है आपका जयपुर में। टाटा ट्रस्ट द्वारा इंडिया जस्टिस रिपोर्ट दो हज़ार बाईस में राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो राजस्थान का पंद्रहवां स्थान है ये।
किस निशानेबाज को राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय की ओर से विद्या भारती की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो किसको? अपूर्वा चंदेला को। निम्नलिखित में से किस ट्रेवलर्स चॉइस अवार्ड दो हज़ार तेईस में विश्व का सर्वश्रेष्ठ होटल घोषित किया गया? तो किसको? रामबाग पैलेस को। ये कहाँ पे? ये जयपुर में है। ये दिव्यांगजनों के लिए उत्कृष्ट कार्य करने के मामले में राजस्थान ने किस जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया है? तो ये अलवर को राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है। प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत हंड्रेड परसेंट कवरेज वाला कौन सा राज्य है? तो ये तेलंगाना है। हाल ही में किस शहर में हंड्रेड परसेंट मेथनॉल संचालित बसों का अनावरण किया गया है? तो ये बेंगलुरु में किया गया है। ये देश का पहला ये गोल्ड ए टी एम कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये हैदराबाद में स्थापित किया गया है। नासा द्वारा भेजे जाने वाले आर्टेमिस मिशन दो हज़ार चौबीस में शामिल महिला कौन होंगी? तो क्रिस्टाना कोच शामिल होंगी इसमें। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष किसको बनाया गया? तो बनाया गया डेनिस फ्रांसिस को। नेक्स्ट है, हाल ही में हुए जूनियर महिला हॉकी एशिया कप का विजेता कौन है? तो इसका विजेता है आपका भारत। भारत ने किसको हराया था? साउथ कोरिया को हराया था। बाईसवें राष्ट्रमंडल खेलों में भारत का पदक तालिका में कौन सा स्थान है? तो भारत का कौन सा चौथा स्थान है। इसरो के स्टार्ट प्रोग्राम का क्या उद्देश्य है? तो इसका उद्देश्य है छात्रों को अंतरिक्ष विज्ञान के रुचि रुचि बढ़ाने हेतु कार्यक्रम। हाल ही में राष्ट्रपति द्वारा किस विमान वाहक विमान वाहक पोत को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड प्रदान किया गया? तो किसको? I N S Dronacharya को। एक तरफ तो पद है, दूसरी तरफ पदाधिकारी हैं, तो इसमें किसको क्या बनाया गया है? तो पहले अगर चीफ ऑफ डिफेंस की बात करें तो चीफ कौन है? अनिल चौहान को बनाया गया है। वहीं संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं मनोज सोनी। तो बी का आ गया चौथा, तो बी का चौथा जिसमें है, बी का चौथा दो में है और पहले का तीसरा, तो पहले का तीसरा, बी का चौथा आपका बी आंसर है। वही बात करते हैं फिर मुख्य चुनाव आयुक्त की, तो राजीव कुमार है। लोकपाल ये है तुम्हारे प्रदीप कुमार मोहंती। विश्व का पहला नैनो यूरिया सरल ये तरल संयंत्र कहाँ पर किया गया? ये गुजरात में किया गया है। गुजरात में कहाँ? कलोल में। हाल ही में स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति निर्वाचित हुई है कौन? नताशा पिर्क मोसर। इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है। राजस्थान बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में ऊंट संरक्षण योजना कब प्रारंभ की गई? तो ये प्रारंभ की गई नौ फरवरी दो हज़ार तेईस को। निम्नलिखित का अवलोकन कीजिए और कौन सा कथन गलत है इसके बारे में आपको बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है, महावीर स्वामी के विरुद्ध प्रथम विद्रोह उपाली ने किया था, जो उनका पहला शिष्य था, उपाली नहीं था, जमाली था ये। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, जैन धर्म जैन दर्शन का ज्ञान मीमांसा सिद्धांत स्वादवाद कहलाता है। हाँ, दूसरा ये दूसरा स्टेटमेंट ठीक है। तीसरा है, बौद्ध दर्शन के अनुसार निर्माण प्राप्त व्यक्ति को अनंत चतुष्टय की प्राप्ति हो जाती है। बौद्ध धर्म नहीं, बौद्ध दर्शन नहीं, जैन दर्शन के अनुसार है। तो दो, दूसरा ये तीसरा भी गलत है। प्रतीत्य समुत्पाद बौद्ध धर्म का कारणता सिद्धांत है, तो ये भी ठीक है। तो इसमें दो गलत हैं, दो ठीक हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
ऋग्वैदिक कालीन निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला ये कौन सा स्टेटमेंट ठीक है बताना है आपको। तो ऋग्वेद में चौबीस बार कृषि शब्द का उल्लेख किया मिलता है, तो पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा, ऋग्वेद के दसवें मंडल में जाति प्रथा का वर्णन किया गया है, तो जाति प्रथा का ऋग्वेद में कहीं भी उल्लेख नहीं किया गया, तो दूसरा स्टेटमेंट ही गलत है, पहला स्टेटमेंट ठीक है। आठवीं शताब्दी के महान संत तथा अद्वितीय दर्शन के प्रतिपादक शंकराचार्य ने निम्नलिखित में से किस संप्रदाय की स्थापना की थी? तो ये सम, ये स्मृति संप्रदाय की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विवेचना कीजिए। तो कौन सा कथन सत्य है इसके बारे में आपको बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है कि तेलुगु कविता का पितामह अल्लिसिन पेडन्ना कृष्णदेव राय का दरबारी विद्वान था, पहला स्टेटमेंट ठीक है। इटालियन यात्री निकोली कॉन्टी ने अपने यात्रा वृत्तांत में यहाँ के बानवे नहरों का वर्णन किया, तो दूसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। तो पहला दोनों ये ठीक है। इसकी विजयनगर की स्थापना आप जानते हैं हरिहर बुक्का ने की थी, ये तेरह सौ छत्तीस में। और तुलु वंश का ये शासक कौन था? कृष्णदेव के दरबार में तेलुगु कविता के पितामह अल्लाशनी पेडन्ना थे, जो है स्वयं रोचित संभव एवं रुचित की रचना की थी। नेक्स्ट है, छत्रपति शिवाजी के अष्ट प्रधानों के संबंध में कौन सा असुमेलित है ये बताना है। तो सुमंत ये धार्मिक कार्य के प्रमुख विभाग होते थे, ये ये असुमेलित है। बाकी सुरनविश पत्र विभाग के, बाकी अनविश गुप्तचर विभाग के, सरेनवत सैन्य विभाग के। तो ये सुमंत कौन होते थे? ये विदेशी विभाग के होते थे, ये विदेशी विभाग के होते थे सुमंत। क्लियर है? तो पहला स्टेटमेंट गलत है। चलिए नेक्स्ट है, मुगलकालीन चित्रकला के संबंध में आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें ठीक है। तो अकबर के शासनकाल में पुर्तगाली पादरियों ने यूरोपीय चित्रकला का चलन शुरू किया था, पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा, चित्रों में अग्र संक्षेपण विधि की शुरुआत जहांगीर के समय हुई थी, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। तीसरा कि चित्रकार मंसूर पशु पक्षियों के चित्रण में माहिर था, जिसने साइबेरियाई सारस का चित्र बनाया था, तो तीसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। तो पहला और ये सी ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में शिक्षा के विकास हेतु कौन सा सुझाव राधा कृष्णा आयोग द्वारा नहीं दिया गया था? तो कौन सा सुझाव था? छठे से ग्यारह वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा ही इसके द्वारा नहीं दिया गया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अमृत बाजार पत्रिका का प्रकाशन अंग्रेजी भाषा में शुरू किया गया। पहले यह किस भाषा में प्रकाशित की जाती थी? तो पहले बांग्ला भाषा में प्रकाशित की जाती थी। किसके द्वारा? मोतीलाल घोष एवं शिशिर कुमार घोष के द्वारा बांग्ला भाषा में ये ये अमृत बाजार पत्रिका ये निकाली जाती थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित क्रांतिकारी घटना को विवेचना कीजिए, सही कथन पर चयन कीजिए। तो पहला स्टेटमेंट है, पश्चिम बंगाल में शिक्षक सूर्य सेन ने विद्रोही संघ की स्थापना की थी, पहला स्टेटमेंट ठीक है। दूसरा, कल्पना दत्त चटगांव के रेलवे स्टेशन पर छापा मारते हुए शहीद हो गई थी, दूसरा स्टेटमेंट ही गलत है। तीसरा है, ओडिशा में सुनीति चौधरी एवं शांति घोष ने कलेक्टर पर गोली चलाई थी, तो तीसरा स्टेटमेंट भी ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है आपका वन थर्टी फोर। उन्नीस सौ अड़तालीस में गठित धार आयोग की भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग अस्वीकार कर दी गई थी। तो कौन सा कथन सही है? बात ठीक है, तो पहला कथन स्टेटमेंट ठीक है। धार आयोग की अनुशंसा की समीक्षा हेतु जे बी पी समिति का गठन उन्नीस सौ अड़तालीस में किया गया, जिसके सदस्य जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पणिक्कर थे। तो दोनों बातें ठीक, ये दोनों बातें। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में भी गलती की गई है, तो अभी आपको समझ में नहीं आया। देखिए ये पहला स्टेटमेंट तो ठीक है, पहला स्टेटमेंट ठीक है, उन्नीस सौ अड़तालीस में गठित हुआ था धार आयोग, इसने भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग को अस्वीकार कर दिया गया था, ये पहली बात ठीक है। लेकिन दूसरा, धार आयोग की अनुशंसाओं के लिए जे बी पी समिति बनी थी। तो जे बी पी समिति में कौन कौन थे? जे से देखिए जवाहरलाल नेहरू हो गया, और बी से वल्लभ भाई पटेल हो गया, पी से पणिक्कर नहीं हो गया, पी पी से पट्टाभी स्वामी था। तो तीसरा दूसरा स्टेटमेंट ही गलत है, यानी कि पहला सही है दूसरा गलत है। अब इसमें पहला, अब कौन सा है इसमें, कोई पहला सही है दूसरा गलत है, सॉरी ये ये आंसर है इसका, ये आंसर ठीक है। पणिक्कर नहीं थे इसमें, कौन थे? ये पट्टाभी सीतारामैया थे। नेक्स्ट है, बाईमैक्स नेटवर्क की परास क्षमता कितनी होती है? तो इसकी परास क्षमता होती है पचास से साठ किलोमीटर। नेक्स्ट है, तकनीकी और कथन कौन सी किसके बारे में सही दिए गए हैं? पहले ये इनपुट सिग्नल, इनपुट सिग्नल क्या होता है? वह सूचना जिसका प्रेषण किया जाना है, इनपुट सिग्नल होता है। दूसरे की बात करें हम तो ट्रांसमीटर, ट्रांसमीटर यह एंटीना के माध्यम से सूचना प्रसारित करता है। दूसरा रिसीवर की बात करें तो रिसीवर यह एंटीना के माध्यम से सूचना प्राप्त करता है, रिसीवर रिसीव करता है। और डिमॉड्यूलेटर ये क्या होता है? यह वाहक तरंगों के द्वारा विद्युत संकेत को अलग करता है। तो ये पहला स्टेटमेंट ठीक है। चलिए, ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान पी एस एल वी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कौन सा कथन गलत है, इसको आप अच्छे से पढ़ लिया करें। पहला स्टेटमेंट है पी एस एल वी के बारे में, इसका उपयोग उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। दूसरा है, इसकी डिजाइन तिरुवनंतपुरम अवस्थित विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र से की गई थी। तो दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं। अभी इसमें स्टेप ऑन बूस्टर्स का उपयोग किया जाता है। तो तीनों स्टेटमेंट ठीक हैं, तो इनमें से कोई भी गलत नहीं है। चलिए नेक्स्ट है, संस्थाओं के बारे में आपको बताना है कि कौन सा इसरो के से संबंधित है। तो पहला भारतीय सुदूर ये संवेदन संस्थान देहरादून इसरो से संबंधित है। दूसरा राष्ट्रीय सुदूर संवेदन केंद्र हैदराबाद ये इसरो से संबंधित है। ये तीसरा ये एक स्वायत्त संस्था है, तो ये इसरो से संबंधित नहीं है। पहला और दूसरा ठीक है। I N S Vagsheer के संबंध में आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो पहला स्टेटमेंट है कि यह प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव के तहत निर्मित छठी एवं अंतिम पनडुब्बी है, ये तो बात आपको पता होगी। यह डीजल आधारित पनडुब्बी है, ये भी पता होगा। इसका निर्माण Mazagon Dock Ship Builders Limited ने किया है। तो तीसरा स्टेटमेंट भी ठीक है। तो दोनों तीनों स्टेटमेंट ये ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस है, निम्नलिखित में से किसका संबंध अनुवांशिक संशोधन प्रौद्योगिकी से है? तो ये देखिए क्रिस्पर, ये कैस नाइन का है और ये जिंक फायर न्यूलोस का है, साइट डायरेक्टेड न्यूलोस का है, तो इनका सभी का है संबंध। नेक्स्ट है, कार्ल गुस्ताफ एम फोर हथियार प्रणाली का संबंध किस देश से है? तो इसका संबंध है न्यू ये स्वीडन से। निम्नलिखित पर विचार करें, कौन सा कथन स्व संस्थानीय संरक्षण में शामिल है? तो कौन कौन सा होता है स्व स्थान में? तो देखिए ये बीज क्या होता है, बाह्य स्थान में होता है। जीन बैंक ये बाह्य स्थान में होता है। स्व स्थान में कौन कौन सा होता है? वृक्ष, ये उद्यान, ये भी उसमें होता है, ये बाह्य स्थान में। तो पवित्र वन होता है इसमें शामिल, और संरक्षित क्षेत्र और नेशनल पार्क, तो डी और ई इसका आंसर हो जाएगा। स्व स्थान में देख लो, राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभयारण्य, सामुदायिक संरक्षण रिजर्व, समुद्री संरक्षित क्षेत्र, पवित्र उपवन और हॉटस्पॉट। नेक्स्ट है, एक तरफ रोग है दूसरी तरफ एजेंट है इसके। तो पहले की बात करते हैं, एलिफेंटाइसिस ये किसकी वजह से होता है? ये होता है आपके ये बुचेरिया, ये बुचेरिया की वजह से होता है। वहीं बात करें कालाजार, तो कालाजार किसकी वजह से होता है? कालाजार होता है लिस्मेनिया की वजह से, ये लिस्मेनिया की वजह से होता है। और चिकनगुनिया किसकी वजह से होता है? चिकनगुनिया होता है आपका अल्फा वायरस की वजह से। सी का दूसरा, सी का दूसरा, अब ये हो सकता है और ये, लेकिन पहले का चौथा, तो ये आपका सी आंसर आ गया। वही बात करें पोलियो की, तो पोलियो एंटोवायरस है, पोलियो एंटोवायरस। डेंगू ये ये होता है अर्बो वायरस। चलिए नेक्स्ट है, सी एन जी यानी कि संपीड़ित प्राकृतिक गैस और एल पी जी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कौन सा कथन असत्य है आपको ये बताना है। तो पहला ही है कि सी एन जी के प्राथमिक घटक प्रोपेन और ब्यूटेन है, जबकि एल पी जी के प्राथमिक घटक मीथेन है, तो ये गलत है। दूसरा स्टेटमेंट है, तो ये इसलिए गलत है, एल पी जी के होते हैं क्या? एल पी जी के होते हैं प्रोपेन और ब्यूटेन, और सी एन जी का होता है मीथेन, तो उल्टा कर दिया था इसने, तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, सी एन जी अपेक्षाकृत कम मात्रा में ग्रीन हाउस गैसों का उत्पादन करती है, जबकि एल पी जी अपेक्षाकृत बड़ी मात्रा में सी ओ टू का उत्पादन करती है, तो पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से अनुत्क्रमणीय परिवर्तन नहीं है, कौन सा? मिट्टी के बर्तनों को भट्टी में पकाना, ये तो अनुत्क्रमणीय परिवर्तन है। आम का पकना, ये भी अनुत्क्रमणीय परिवर्तन है। दूध का गर्म में ठंडा होना, दूध का गर्म में ठंडा होना, ये अनुत्क्रमणीय परिवर्तन है। और अनाज से आटा बनाना, ये नहीं है। और नमक से नमक को जल में घोलना, तो ई और इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट है, पानी के नीचे की वस्तु दूरी, दिशा व गति को मापने के लिए सोनार डिवाइस द्वारा किन तरंगों का उपयोग किया जाता है? तो किसका? अल्ट्रासोनिक तरंगों का प्रयोग किया जाता है। H one N one virus के फैलने का मतलब रोग कौन सा है? तो यह स्वाइन फ्लू।
वृक्क में पथरी होने के कारकों में कौन कौन सम्मिलित हैं? तो कौन सम्मिलित है इसमें? यूरिक अम्ल, कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम फॉस्फेट, तो ये सभी शामिल हैं इसमें। नेक्स्ट है, दही को मथने से मक्खन के अलग होने का कारण क्या है? तो ये अपकेंद्रीय बल है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी, कि निम्नलिखित में से द्रव्यमान संख्या को उचित रूप से सूचित करता है क्या? प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की कुल संख्या का योग। तो देखिए ये आपने टेस्ट पेपर डिस्कस कर लिया, टेस्ट पेपर नंबर दो है। तो मुझे तो मतलब ऐसा मान लो कि ये कुछ ज़्यादा अलग लेवल का टेस्ट बना दिया है। एक पैटर्न होता है टेस्ट को बनाने का कि जिसमें तीस परसेंट क्वेश्चन ईजी रखे जाते हैं, जो क्या सब लोग कर लें उसको। उसके बाद तीस परसेंट क्वेश्चन ऐसे रखे जाते हैं जो लॉजिकल हों, जिसमें फिफ्टी परसेंट कर लें और फिफ्टी परसेंट से ना हो। उसके बाद में दस बीस परसेंट क्वेश्चन ऐसे रखे जाते हैं जो टफ टू मॉडरेट होते हैं, तो जिसमें दिमाग लगता है करने के लिए, तो जो सबसे नहीं होते हैं थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट लोग ही कर पाते हैं। उसके बाद दस परसेंट क्वेश्चन ऐसे रखे जाते हैं जो केवल दो तीन या पाँच परसेंट लोग ही उनको कर पाते हैं, तो वो पी टी डिसाइड करते हैं ये लास्ट वाले। इसका मतलब ये नहीं कि आप सब के सब जो टफ बनाने की कोशिश करो या फिर एक पैटर्न से हटके बनाने की कोशिश करो, आप कर लो इन्हें, लेकिन अगर आपसे कुछ नए क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं तो आप कुछ ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा तो इसमें स्कोर पाँच नंबर बने, मेरे तो बीस नंबर बने। तो ये बस इससे कोई पता नहीं लगता है कि देखिए वहाँ पे लेवल का पेपर होता है और बाकी तुम्हारी किस्मत डिसाइड करती है आपने क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा। मुझे तो थोड़ा पेपर ये अलग हटका लगा है ना, तो लेकिन आपको वो पी वाई क्यू पर ध्यान देना, पी वाई क्यू तो आपको करना ही है, रटना ही है, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिपीटेड। क्लियर है? उसका एक पैटर्न होता है किसी भी कमीशन का। दूसरा टेस्ट हम आज डिस्कस करेंगे वो होगा प्रतियोगिता दर्पण का। प्रतियोगिता दर्पण ने आर पी एस सी के नाम से स्पेशल टेस्ट निकाला हुआ है एक सौ पचास क्वेश्चन का, उसको डिस्कस कर लेते हैं हम, उससे आपको लेवल पता लग जाएगा कि हाँ इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकते हैं। क्लियर है? तो आप उसका इंतजार कीजिए, आज ही उसका जो है अपलोड कर दिया जाएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी भी जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो यार चैनल को सब्सक्राइब और लिंक भी शेयर कर दिया करो। चलिए ठीक है, बाय बाय।